हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त Nadeem Haidar. इस वीडियो के अंदर हम cr.pc के अंदर SECTION 50 और SECTION 50A को देखेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं हम SECTION 50 की। तो SECTION 50 की अगर बात करें, SECTION 50 का जो हेडिंग है वो कहती है person arrested to be informed of ground of arrest and right to bail. मतलब गिरफ्तार किए गए व्यक्ति को गिरफ्तारी के आधारों और जमानत के अधिकारों की इत्तला दी जाना। इस SECTION का जो सबसेक्शन 1 है वो ये कहता है कि कोई भी पुलिस ऑफिसर या फिर कोई अन्य व्यक्ति अगर किसी व्यक्ति को बिना वारंट के अरेस्ट कर रहे हैं तो उस केस में जिस व्यक्ति को गिरफ्तार किया गया है उसको कम्युनिकेट किया जाएगा। ये कम्युनिकेशन मतलब उसको बताया जाएगा कि किस बिहाफ पर, किन ग्राउंड्स पर उस व्यक्ति को, किस ऑफेंस की वजह से उस व्यक्ति को अरेस्ट किया गया है, तो उसको इस चीज़ की इंफॉर्मेशन दी जाएगी, इत्तला दी जाएगी। इस SECTION का जो सबसेक्शन 2 है वो ये कहता है कि अगर कोई पुलिस ऑफिसर किसी व्यक्ति को बिना वारंट के अरेस्ट करता है, जिस व्यक्ति को अरेस्ट किया गया है वो बेलेबल ऑफेंस है, तो उस केस में जो पुलिस ऑफिसर है वो उस व्यक्ति को, गिरफ्तार किए गए व्यक्ति को ये इन्फॉर्म करेगा, ये बताएगा कि वो व्यक्ति जमानत पर छोड़े जाने का हकदार है, एंटाइटल्ड है, और वो अपनी श्योरिटी जो है उनका इंतज़ाम करे। पुलिस ऑफिसर की ड्यूटी सिर्फ तभी होगी अगर वो बेलेबल ऑफेंस है। नॉन बेलेबल ऑफेंस में उसको कोई भी इंफॉर्मेशन देने की ज़रूरत नहीं है। अब बात करते हैं SECTION 50A, पचास ए की। SECTION 50A का जो सबसेक्शन 1 है वो कहता है कि, कि इस कोड के अंदर, मतलब cr.pc के अंदर अगर कोई भी व्यक्ति अरेस्ट किया जा रहा है किसी भी व्यक्ति के द्वारा, चाहे वो पुलिस ऑफिसर हो या पुलिस ऑफिसर से अलावा कोई दूसरा पर्सन है, तो जो भी पर्सन अरेस्ट कर रहा है वो इस चीज़ की इंफॉर्मेशन कि उस व्यक्ति को अरेस्ट किया गया है इस वजह से, और उस अरेस्टेड पर्सन को जिसको गिरफ्तार किया गया है उसको किस प्लेस पर, किस जगह पर, किस स्थान पर रखा गया है अरेस्ट करने के बाद, इस चीज़ की इंफॉर्मेशन जो अरेस्टेड पर्सन है, जो गिरफ्तार किया गया व्यक्ति है, उसके किसी फ्रेंड को देगा या फिर किसी रिलेटिव को देगा या फिर किसी भी दूसरे पर्सन को देगा जिसको कि वो गिरफ्तार किया गया व्यक्ति बताता है कि इस पर्सन को मेरे गिरफ्तार होने की इंफॉर्मेशन आप दे दीजिए। देखिए, यही सेम चीज़ हमने जब SECTION 41 बी पढ़ा था तो उसका, उसका जो क्लोज सी था, क्लोज सी में भी हमने यही चीज़ पढ़ी थी कि अगर जिस व्यक्ति के द्वारा अरेस्ट किया गया है वो मेमोरेंडम में अगर जो उसके द्वारा मेमोरेंडम प्रिपेयर किया गया है उसके अंदर किसी व्यक्ति के साइन नहीं किए गए हैं, अटेस्टेड नहीं किए गए हैं, जो कि अरेस्टेड पर्सन के फैमिली मेम्बर के द्वारा किए जाने थे, तो उस केस में तो जो अरेस्टेड पर्सन है उसके पास ये राइट है कि वो अपने रिलेटिव को या किसी भी पर्सन को जिसको वो चाहे कि उसके अरेस्ट से रिलेटेड इंफॉर्मेशन दी जाए, वो उसके पास राइट है। ये हमने SECTION 41 बी का जो क्लोज सी था उसमें पढ़ा था। उस से-, उस SECTION में जो ये बताया था तो उसमें तो एक ही ये राइट बताया था जो कि अरेस्टेड पर्सन जिसको गिरफ्तार किया गया उसका राइट था। पर इस SECTION के अंदर 50A के अंदर जो बताया जा रहा है ये एक तरह से ड्यूटी भी है किसकी, पुलिस ऑफिसर की या जो भी पर्सन अरेस्ट करेगा।
गिरफ्तार किए गए व्यक्ति के फैमिली मेम्बर को या फिर कोई भी रिलेटिव को या जिस भी पर्सन को वो बता रहा है ना, उसको उसके अरेस्ट से रिलेटेड इंफॉर्मेशन दें कि किस चीज़ के लिए अरेस्ट किया गया है, क्यों अरेस्ट किया गया है और किस जगह पर जो है उस व्यक्ति को रखा गया है, गिरफ्तार किए गए व्यक्ति को। और सबसेक्शन टू ये कह रहा है कि जो सबसेक्शन वन में जो राइट जो कि गिरफ्तार किए गए व्यक्ति के पास है, अरेस्टेड पर्सन के पास है, इस चीज़ की जानकारी जो पुलिस ऑफिसर जैसे ही उस अरेस्टेड पर्सन को पुलिस स्टेशन के अंदर लेके आएगा, वो उस चीज़ के बारे में उसको बताएगा, इन्फॉर्म करेगा कि आपके पास ये राइट है जो अभी हमने सबसेक्शन वन में पढ़ा है। जो सबसेक्शन थ्री है, सबसेक्शन थ्री ये कहता है कि जिस भी व्यक्ति को उस पुलिस ऑफिसर ने इन्फॉर्म किया है, जानकारी दी है अरेस्ट से रिलेटेड, तो वो उस चीज़ की एंट्री जो है एक बुक में मेंशन करेगा, जो कि पुलिस स्टेशन के अंदर एक बुक बनाएगा, एक डायरी बनाएगा, उस उस डायरी में वो चीज़ वो मेंशन करेगा कि किस चीज़, किस व्यक्ति को इस चीज़ की इंफॉर्मेशन दी गई थी अरेस्ट से रिलेटेड। या फिर अगर स्टेट गवर्नमेंट ने कोई अदर फॉर्म बना रखी है, अदर तरीका, कोई दूसरा तरीका प्रिस्क्राइब कर रखा है, तो फिर वो उस तरीके से वो चीज़ मेंशन करेगा, उसका व्यक्ति का नाम। सबसेक्शन फोर ये कह रहा है कि जब अरेस्टेड व्यक्ति को मजिस्ट्रेट के पास ले जाया जाएगा तो मजिस्ट्रेट की ये ड्यूटी है कि वो खुद को सेटिस्फाई करेगा कि जो सबसेक्शन टू और सबसेक्शन थ्री अभी हमने पढ़ा है, क्या उसकी जो रिक्वायरमेंट है वो पूरी की गई है या नहीं की गई है। उस प्रोसीजर को सभी मतलब कि जो सबसेक्शन टू और सबसेक्शन थ्री में दिया गया है उसको कंप्लाई किया गया है या नहीं किया गया है। मतलब मजिस्ट्रेट ये देखेगा कि जो पुलिस ऑफिसर या जो इस भी व्यक्ति ने अरेस्ट किया है, क्या उसने गिरफ्तार किए गए व्यक्ति को उसके उस राइट के बारे में बताया है कि उसको पास ये राइट है कि वो किसी व्यक्ति को इन्फॉर्म कर सकता है, अपने फ्रेंड को या फैमिली को अपने अरेस्ट से रिलेटेड। और साथ में ये भी सेटिस्फाई करेगा मजिस्ट्रेट, उसकी ड्यूटी है कि क्या ये चीज़ मेंशन की गई है पुलिस ऑफिसर के द्वारा अपनी डायरी में कि किस व्यक्ति को उसने इन्फॉर्म किया है उस व्यक्ति के अरेस्ट से रिलेटेड। ये है हमारा SECTION 50 है। इस वीडियो में इतना ही। Thank you very much.